उज्जैन में विराजमान है साढ़े तीन काल, होती है यहाँ काल गणना। विश्व की एकमात्र उत्तर प्रवाहमान क्षिप्रा नदी के पास बसी सप्तपुरियों में से एक भगवान श्री krishna ki shikshastali अवंतिका अर्थात उज्जैन को राजा महाकाल और vikramaditya ki nagri कहा जाता है। यहाँ teen ganeshjee virajmaan हैं, chintaman, manchaman और icchaman। यहाँ पर ज्योतिर्लिंग के साथ दो शक्तिपीठ हरसिद्धि और गढ़कालिका है और चौरासी महादेव के साथ ही यहाँ पर देश का एकमात्र अष्ट चिरंजीवियों का मंदिर है। यह mangaldev ki utpatti का स्थान भी है और यहाँ पर nau narayan और सात सागर है। यहाँ के शमशान को तीर्थ माना जाता है जिसे chakratirth कहते हैं। यहाँ पर माता पार्वती द्वारा लगाया गया siddhvat है। श्री राम और हनुमान ने उज्जैन की यात्रा की थी। यहाँ के कुंभ पर्व को सिंहस्थ कहते हैं। राजा विक्रमादित्य ने ही यहीं से विक्रमादित्य के कैलेंडर का प्रारंभ किया था और उन्होंने ही इस देश को सर्वप्रथम बार सोने की चिड़िया कहकर यहाँ से सोने के सिक्के का प्रचलन किया था। महाभारत की एक कथा अनुसार उज्जैन स्वर्ग है। आइए जानते हैं उज्जैन के महाकाल के बारे में थोड़ी सी जानकारी। यहाँ पर साढ़े तीन काल विराजमान है। महाकाल, काल भैरव, गढ़कालिका और अर्धकाल भैरव। इनकी पूजा का विशेष विधान है। यहीं से विश्व का काल निर्धारण होता है, अर्थात मानक समय का केंद्र भी यही है। उज्जैन से ही ग्रह नक्षत्रों की गणना होती है और यहीं से कर्क रेखा गुजरती है। प्राचीन काल में उज्जैन से ही संपूर्ण धरती का मानक समय नियुक्त होता था। यह सूर्य और कर्क रेखा के ठीक नीचे है। वराह पुराण में उज्जैन को नाभि देश और महाकालेश्वर को अधिष्ठाता कहा गया है। देशांतर रेखा और कर्क रेखा यहीं एक दूसरे को काटती है। जहां यह काटती है वहीं पर महाकालेश्वर मंदिर स्थित है। यहाँ पर ऐतिहासिक नवग्रह मंदिर और वेधशाला की स्थापना से कालगणना का मध्य बिंदु होने के सबूत मिलते हैं। आपका दिन शुभ रहे।